Lok Sabha TV के खास कार्यक्रम Saansad Se Samwad में आपका स्वागत है। मैं हूं पवन कुमार शर्मा। इस खास कार्यक्रम में आज हमारे मेहमान हैं शिमला संसदीय सीट के माननीय सांसद सुरेश कश्यप जी। सुरेश कश्यप जी, लोकसभा टीवी में आपका स्वागत है।
Thank you Sharma ji.
मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि जब शिमला की बात होती है तो प्राकृतिक सौंदर्य जो है उसका रमणीय है, बहुत सुंदर है, और ऐसे सुंदर जगह के लोगों ने आपको इस बार बम्पर वोटों से जिताया है। देश में भी बीजेपी को 303 सीटें मिली हैं और पूरे एनडीए को 351 से ज़्यादा सीटें मिली हैं। जो आपने पूरा चुनाव देखा, इसमें क्या कहना चाहेंगे आप कि देश की जनता का मूड क्या था उस वक्त?
सबसे पहले तो मैं देश की जनता का धन्यवाद करना चाहूँगा और अपने संसदीय क्षेत्र की जनता का भी धन्यवाद करना चाहूँगा जिन्होंने कि मुझे सांसद के रूप में इस बार चुना। जहाँ तक इस लोकसभा चुनाव की बात है, केंद्र सरकार की जो पाँच साल का जो कार्यकाल रहा, जनता के अंदर एक विश्वास पैदा हुआ कि हमारे देश को एक मजबूत नेतृत्व मिला, एक सशक्त नेतृत्व मिला है और आने वाले समय में भी हमारे पास एक सशक्त नेतृत्व है और मोदी जी के रूप में एक सशक्त प्रधानमंत्री हमें मिल रहे हैं। और जो पाँच साल में काम हुए, जो विकास के काम हुए, उस बात को लेकर जनता ने इस बार भारतीय जनता पार्टी के लिए वोट किया और नतीजा ये रहा कि इस बार 303, 300 के पार जो नारा भारतीय जनता पार्टी ने दिया था उसको भारतीय जनता पार्टी ने अचीव किया।
हिमाचल प्रदेश में भी अब की बार चार की चार वाला नारा था, पिछली बार भी चारों सीटें बीजेपी के खाते में गई थी। लोगों ने रिकॉर्ड मार्जिन से आपको जिताया चारों सीटों पे, इसको किस दृष्टि से देखते हैं आप?
निश्चित रूप से हिमाचल प्रदेश में भी फिर एक बार चार बटा चार, चारों की चारों सीटें भारतीय जनता पार्टी ने जीती और एक प्रचंड बहुमत जिसे हम कहेंगे, हमने चारों की चारों सीटें लगभग साढ़े तीन लाख वोट के ज़्यादा अंतर से जीती। और अगर हम मत प्रतिशतता की बात करें तो धर्म जो कांगड़ा की हमारी सीट है उसमें लगभग तिहत्तर परसेंट कुल मतदान का भारतीय जनता पार्टी को मिला। और मैं अपने संसदीय क्षेत्र की बात करूं तो वहाँ भी लगभग सतासठ percent, sixty six point five percent मत कुल मतदान का भारतीय जनता पार्टी को मिला। एक प्रचंड जीत हुई और उसमें जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने एक वर्ष के कार्यकाल के दौरान जो काम किए और माननीय मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी जिस प्रकार से उन्होंने पूरे प्रदेश का दौरा किया, जहां भी गए, जो भी मांगा, ना केवल घोषणाएं की, उन सारे के सारे घोषणाओं को पूरा किया। और एक छोटा सा एक वर्ष का कार्यकाल एक वर्ष में तो कोई सरकार व्यवस्थित रूप से काम भी शुरू नहीं कर सकती, लेकिन जिस प्रकार से माननीय मुख्यमंत्री जी ने काम किया उसका नतीजा रहा कि जनता के अंदर एक विश्वास जागृत हुआ कि हिमाचल प्रदेश में भी एक बेहतरीन नेतृत्व हमें मिला है जो हिमाचल प्रदेश को विकास के मामले में और आगे ले जाएगा। और उसका नतीजा ये रहा कि चारों की चारों सीटें प्रचंड मार्जिन से भारतीय जनता पार्टी ने जीती।
सुरेश कश्यप जी, आप पहली बार जीतकर संसद पहुँचे हैं और जो हमारे नए लोकसभा अध्यक्ष हैं ओम बिरला जी, वो भी नए सांसदों को बहुत मौका दे रहे हैं, खासकर शून्यकाल में। और सदन की कार्रवाई खूब काम हो रहा है, संसद के जो कार्य कार्यक्रम हो रहे हैं संसद में, जो कार्रवाई हो रही है वहाँ की, वो पूरे देश में चर्चा का विषय बना हुआ है। आपको भी अपने क्षेत्र की समस्या उठाने का मौका मिला है, संसद में कई बार मिल चुका है। किस दृष्टि से देखते हैं आप इस सबको?
जिस प्रकार से इस बार संसद का संचालन हो रहा है, हमारे जो स्पीकर साहब हैं बहुत बेहतरीन ढंग से संचालन कर रहे हैं और आप खुद भी इस बात को देखते होंगे कि रात को 12-12 बजे तक सदन चलता है और विशेष रूप से जो पहली बार सांसद आए उनके लिए एक बेहतरीन मौका। नहीं तो हमने ऐसा सुना है कि कई बार जब पहले के जो समय होता था और पहले कई बार जो नए सांसद आते थे, कई कई बार उनको पाँच वर्ष में मुश्किल से कभी बोलने का मौका मिलता था, लेकिन इस बार कोई एक भी सांसद ऐसा नहीं जिसको कि संसद के अंदर बोलने का मौका ना मिला हो। और जहाँ तक मेरी बात है, मुझे भी तीन बार अभी तक इस संसद में बोलने का मौका मिला। तो निश्चित रूप से हम अपने क्षेत्र की बात, अपने क्षेत्र की समस्याएं और जो भी है हम संसद के अंदर उठाने में जो है एक बेहतरीन ढंग से हम उनको रख पाते हैं। उसके लिए हमारे जो स्पीकर हैं श्री ओम बिरला जी, मैं उनका आभारी हूँ। और आज सभी संसद, जितने भी सांसद हैं, क्योंकि संसद में बोलना और पहली बार जब संसद बनकर आता है, पहली बार बोलना, लेकिन जिस प्रकार से उन्होंने हमारे मनोबल को बढ़ाया, तो आज सभी सांसद अपने पूरे क्षेत्र की समस्या जब अपनी बात है बड़े अच्छे ढंग से पूरे दमखम के साथ रख रहे हैं, जो कि एक बहुत अच्छी बात है।
सुरेश कश्यप जी, जहाँ तक शिमला संसदीय सीट की बात है, तीन जिले इसमें आते हैं मूलतः। शिमला आता है, सोलन आता है, सिरमौर है, बहुत सारे दुर्गम इलाके हैं, सत्रह विधानसभा सीटें आती हैं, दूर दराज का इलाका है। चुनाव प्रचार के दौरान आपने लोगों से संपर्क किया, अगले पाँच साल आपके पास हैं, ऐसा कुछ टारगेट है अगले पाँच साल में ऐसे कौन से बड़े मुद्दे हैं अपने संसदीय क्षेत्र को लेके जो आपके ध्यान में हैं और आप चाहते हैं कि वो जल्द से जल्द आप उनको पूरा करें?
मैं आपको बताना चाहूँगा, सांसद बनने से पहले मैं दो बार पच्छाद विधानसभा क्षेत्र जो जिला सिरमौर में, वहाँ से विधायक बना और उससे पहले आ, मुझे विधायक बनने से पहले वहाँ सात बार कांग्रेस के लगातार विधायक जीतता रहा। लेकिन जब से आ, मैं विधायक बना या जब मैंने पहली बार चुनाव लड़ा, उसके बाद लगातार जनता के साथ जुड़ा रहा और अपने क्षेत्र के लिए काम किया, लोगों के छोटे मोटे काम उनको करने का प्रयास किया। और यही वजह थी कि 2012 में भी जीता और 2017 में भी जीता। और वहाँ भी हमने अपने क्षेत्र का विकास करने का प्रयास किया। अब पार्टी ने एक नई ज़िम्मेदारी दी है और इस ज़िम्मेदारी को भी बखूबी हम निभाएँगे। बहुत सारी समस्याएँ हैं, जैसा आपने कहा तीन जिला हैं, जिला शिमला है, जिला सोलन है, जिला सिरमौर है और हर जगह हर क्षेत्र की अपनी अपनी समस्याएँ हैं। प्रयास रहेगा, पहले विधायक के रूप में भी काम किया है और सांसद के रूप में भी अपने क्षेत्र की सेवा करेंगे, ऐसा मुझे विश्वास
आपने जो शून्यकाल के दौरान प्रश्न उठाए हैं, सेब का क्षेत्र है, बागवानी से रिलेटेड बहुत सारी समस्याएँ हैं और दुर्गम क्षेत्र हैं। हमारे यहाँ जो रास्ते हैं आपके संसदीय क्षेत्र के, वो वो बड़ी जटिल कंडीशन है, बहुत बड़े दुर्गम इलाकों में लोग रहते हैं, मुश्किल में जीते हैं। उनके जीवन यापन का स्तर बढ़ाने के लिए आ, क्या दिमाग में आपके आता है, क्या योजना राज्य स्तर पे चल रही है और केंद्र के स्तर पे आप कौन कौन से चीज़ करने के आपका आपके ध्यान में है?
है। मैं आपको बताना चाहूँगा शून्यकाल के दौरान भी मैंने, आप, क्योंकि आप जानते हैं शिमला जो हमारा क्षेत्र है, शिमला ज़िला है, सेब बहुल क्षेत्र है और हमारे बागवानों की बहुत सारी समस्या हैं। उसमें सबसे बड़ी एक जो समस्या है कि जो सेब के ऊपर इम्पोर्ट ड्यूटी है, आयात शुल्क जो है, मैंने शून्यकाल में इस बात को उठाया कि इसको बढ़ाया जाए ताकि हमारे बागवानों को उचित मूल्य मिल सके। और यही नहीं है, हमारे क्षेत्र में विशेष रूप से हिमाचल प्रदेश के कई हिस्सों में लहसुन होता है और अगर मैं कहना चाहूँ तो जिला सिरमौर में लहसुन का उत्पादन बहुत होता है, लेकिन बहुत बार ऐसा देखा जाता है कि चीन से जो है स्मगलिंग होकर लहसुन हमारे क्षेत्र में आ जाता है और इससे क्या होता है कि यहाँ पर जो है लहसुन के दाम गिर जाते हैं, जैसा कि हमने पिछले वर्ष भी देखा। और हमारे बागवानों को हमारे जो किसानों को सही मूल्य नहीं मिल पाता, तो उसके लिए भी मैंने शून्यकाल के दौरान सरकार के ध्यान में इस बात को लाया कि जो चीन से जो लहसुन आता है उसको उसको जो है पूर्ण रूप से बंद किया जाए। इसके साथ साथ बहुत सारे हमारे जो किसान भाई हैं उनकी बहुत सारी समस्याएँ हैं। एक मुद्दा जो दूसरा मैंने शून्यकाल में ही रखा था कि जो हमारे किसान खेती बाड़ी करते हैं और हिमाचल प्रदेश में विशेष रूप से अगर हम देखें तो जो आवारा पशुओं की समस्या और विशेष रूप से जो बंदरों की समस्या है, उसकी वजह से किसान कृषि से विमुख होते जा रहे हैं और एक इस समस्या ने विकराल रूप धारण कर लिया है। सरकार से मैंने ये भी कहा कि इसके ऊपर भी कोई विचार किया जाए कि हम किस प्रकार से बंदरों से और जो दूसरे जंगली जानवर उनसे निजात पा सकें। साथ ही साथ हमारे जो किसान भाई हैं अपनी खेती की रक्षा के लिए आ, उनके पास अब बंदूकें और बंदरों को भगाने के लिए, उनको डराने के लिए उनके पास उन्होंने बंदूकें जो उनके बहुत पहले पूर्वजों ने खरीदी, लेकिन आज के समय में उसकी लाइसेंस फ़ी को जो है बहुत बढ़ा दिया गया। जो पहले एक सौ बीस रुपये होती थी, आज साढ़े सोलह सौ रुपये रिन्यूअल लाइसेंस जो होता है उसके लिए लगता है, और जो नया लाइसेंस बनता है उसके लिए भी लगभग साढ़े बाईस सौ रुपये लगते हैं। तो मैंने देखा है कि हमारे क्षेत्र में किसान भाई जिन्होंने कि इलेक्शन के समय में अपनी बंदूकें जमा करवा दी थी, कभी अब उन्होंने उनके पूर्वजों ने चार रुपये या पाँच रुपये में टोपीदार बंदूक खरीदी थी, लेकिन आज उसकी लाइसेंस फ़ी जो कभी चार पाँच रुपये की बंदूक होती थी, आज उसकी लाइसेंस फ़ी जो है बढ़कर साढ़े सोलह सौ रुपये रिन्यूअल के लिए होगी। तो बहुत सारे किसानों ने अपनी बंदूकें जमा करवा दी थानों में और उनको लेकर नहीं जा रहे हैं। सबसे बड़ी समस्या है कि अब एक किसान के लिए इतनी लाइसेंस फ़ीस देना और साथ में उसको थाने से लेकर जाना, अपनी दिहाड़ी ख़राब करना, और इस बात को लेकर मैंने शून्यकाल में मुद्दे को रखा है, सरकार से मांग की कि इसको घटाया जाए। और अन्य भी बहुत सारी समस्या हमारे किसान बागवानों की हमारे क्षेत्र की हैं, तो उसके लिए भी इस क्षेत्र के विकास के लिए जैसा जिला सिरमौर में लहसुन होता है और लहसुन के साथ साथ अदरक जो कभी जिसके लिए जिला सिरमौर जो है प्रसिद्ध होता था, लेकिन आज उसके उत्पादन में कुछ कमी आई है और लोगों को सही दाम भी नहीं मिल पा रहे हैं, तो उसके लिए सरकार इसके ऊपर भी कुछ विचार करे ताकि जो अदरक अपनी पहचान जिला सिरमौर से, जो जिला सिरमौर की पहचान थी, उस पहचान को दोबारा से बरकरार रखा जाए।
सुरेश कश्यप जी, प्रधानमंत्री मोदी का सपना है, उन्होंने टारगेट तय किया है कि 2022 तक किसानों की आय जो है वो दोगुनी करनी है। जहाँ तक हिमाचल प्रदेश की बात है तो जो पूर्व राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत जी, उन्होंने प्राकृतिक कृषि पे बहुत जोर दिया है। हिमाचल प्रदेश को मॉडल स्टेट बनाने की तरफ हिमाचल प्रदेश है और देश में स्थापित हो रहा है वो, वहाँ पे प्राकृतिक कृषि भी हो रही है। तो आप भी अपने क्षेत्र में, अपने संसदीय क्षेत्र में इसको लेके किसानों के बीच गए हैं, उनसे बातचीत की है इस दिशा में?
शून्य लागत खेती, माननीय राज्यपाल जो हमारे इससे पहले राज्यपाल थे उन्होंने इस ओर बड़ा ध्यान दिया और जिस प्रकार से हमारे क्षेत्र में किसानों ने इसको अपनाना शुरू किया है, हमारे यहाँ बहुत सारी कार्यशाला कृषि विभाग द्वारा लगाई गई हैं और सरकार ने भी अपनी ओर से भरसक प्रयास उसके लिए किया है। नोनी विश्वविद्यालय जो कि मेरे ही क्षेत्र में, संसदीय क्षेत्र में पड़ता है, वहाँ पर मुझे भी कई बार जाने का मौका मिला माननीय राज्यपाल जी के साथ भी और वैसे भी, और निश्चित रूप से हिमाचल प्रदेश में इस ओर काफ़ी काम हो रहा है। शून्य लागत खेती की ओर से प्राकृतिक खेती की ओर विशेष रूप से ध्यान दिया जा रहा है। बहुत सारे हमारे किसान भाई आज के समय में ऐसा है कि जो इस खेती को जिन्होंने अपनाया है और उसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स आए हैं। बहुत सारे किसान इस खेती को कर रहे हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि शून्य लागत खेती, इस पर लागत जो है बहुत कम लगती है और धीरे धीरे किसानों का जो रुझान भी बढ़ रहा है और पैदावार में भी वृद्धि हो रही है। जहाँ तक हम जो अभी आज जो कृषि चल रही, खेती चल रही है, उसमें कहीं ना कहीं हम जो केमिकल्स का यूज़ कर रहे हैं या हाइब्रिड जो बीजों का उपयोग कर रहे हैं, उससे कहीं ना कहीं हमारी जो अपने ट्रेडिशनल जो हमारे बीज थे या हमारी जो खाद थी जो हम जिससे पहले खेती करते थे, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ें सारी लुप्त हो रही थी और बहुत सारी तो हमारी जो फसलें जो पहले होती थी परंपरागत फसलें, वो कहीं ना कहीं लुप्त हो गई थी। लेकिन अब जिस प्रकार से इस ओर रुझान बढ़ा है तो किसानों की आर्थिकी में भी सुधार होगा। और जहाँ तक केमिकल्स और फर्टिलाइजर्स का हम जो यूज़ अधिक कर रहे थे और कई बार उसका उपयोग सही ढंग से ना करने के कारण बहुत सारे उसके दुष्परिणाम भी हो रहे थे, तो शून्य लागत खेती से और मैं कहना चाहूँगा प्राकृतिक खेती से, जहाँ पुराने बीजों को उनका दोबारा से उपयोग करेंगे और पुरानी खाद और गोबर और जो दूसरी जो हमारी अपने प्राकृतिक जो संसाधन थे उनका उपयोग करते हुए, और जैसा आदरणीय मोदी जी ने लक्ष्य रखा कि 2022 तक किसानों की आमदनी को दुगना करना निश्चित रूप से एक सराहनीय कदम भी है और इस ओर सरकार प्रयास भी कर रही है। उसमें चाहे हम प्रदेश सरकार की बात करें और हम केंद्र सरकार की बात करें तो उसके लिए केंद्र सरकार ने काम करना शुरू कर दिया और हमें पूर्ण विश्वास है कि मोदी जी जो लक्ष्य लेकर चले उसको आने वाले समय में पूरा किया जाएगा।
सुरेश जी, केंद्रीय बजट जो इस बार दो हज़ार अठारह उन्नीस बीस का आया है, जो बजट आम बजट आया है, उसमें भी प्राकृतिक खेती के लिए प्रावधान किया गया है और ये बहुत अच्छी बड़ी बात है। और हिमाचल प्रदेश प्राकृतिक कृषि में मॉडल स्टेट बनना है, आपके लिए ये और गर्व का विषय है। फिलहाल इस कार्यक्रम में वक्त है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम सुरेश कश्यप जी से जानेंगे कि वो राजनीति में कैसे आ गए। ब्रेक के बाद ब्रेक के बाद एक बार आपका फिर स्वागत है। हम बात कर रहे हैं शिमला संसदीय सीट के माननीय सांसद सुरेश कश्यप जी से। सुरेश कश्यप जी, आप साढ़े सोलह साल एयरफोर्स में रहे हैं। आपने देश की सेना को जीवन का बड़ा समय दिया है और जब आप वहां से रिटायर होके आए तो आप राजनीति में आ गए। आपने बीडीओ स्तर से शुरुआत करी, दो बार विधायक रहे और फिर आज आप, आप हिमाचल प्रदेश शिमला संसदीय सीट के सांसद हैं। क्या पहले से मन में था कि राजनीति में आएंगे?
हाँ, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आ, मैंने वायुसेना में साढ़े सोलह साल नौकरी की और उसके बाद नौकरी छोड़ने के बाद पंचायत समिति का सदस्य सबसे पहले बना। 2005 से 2010 तक पंचायत समिति का सदस्य रहा और 2007 में पहली बार चुनाव लड़ा, लेकिन उस समय विधानसभा का चुनाव में हार गया था। लेकिन उसके बाद 2012 और 2017 में विधायक बना और अब पार्टी ने आशीर्वाद दिया और अब मैं सांसद बना हूँ। लेकिन मैं बताना चाहूँगा कि जब मैं वायुसेना में था तो मैंने कभी नहीं सोचा था कि कभी राजनीति में भी आना है, क्योंकि मेरा कोई राजनीति की जो है इतिहास नहीं है, मेरा बैकग्राउंड नहीं है। मेरे परिवार से आज तक कोई जो है प्रधान या वार्ड का सदस्य भी नहीं बना। मैं पहला व्यक्ति हूँ। मेरी जो पारिवारिक अगर मैं पृष्ठभूमि बताना चाहूँ तो मेरे पिताजी अध्यापक थे और माता गृहिणी हैं। पिताजी रिटायर हो गए हैं अभी। और आ, मेरा जो परिवार है, मेरी पत्नी वो भी अध्यापक हैं, मेरी बहन मुझसे छोटी वो भी अध्यापक हैं, मेरे जीजा भी अध्यापक हैं। कुल मिलाकर एक अध्यापक का परिवार और उससे मेरा संबंध रहा। और ऐसा मैंने दूर दूर तक कभी नहीं सोचा था कि मैं राजनीति में आऊँगा। लेकिन वायुसेना से सेवानिवृत्ति के बाद जब मैं आया तो मैं आपको बताना चाहूँगा, जब मैं वायुसेना में रहा तो मैं लगातार अपनी शिक्षा को बढ़ाता रहा। जिस समय मैं वायुसेना में प्रवेश किया उस समय मैं जस्ट बारहवीं पास था।
सुरेश जी, आपने तीन विषयों में पीजी की है, बाद में आपने एमफिल करी और बड़ी बात ये सब कुछ आपने नौकरी के दौरान किया।
मैंने ये सब कुछ नौकरी के दौरान किया, ग्रेजुएशन किया, ट्रिपल एम ए किया। और जब मैंने नौकरी छोड़ी तो सबसे पहले, क्योंकि फादर मेरे पिताजी अध्यापक थे, तो रिटायरमेंट के बाद उन्होंने कहा कि आप भी अब हमारा जो पारिवारिक पृष्ठभूमि रही उसी हिसाब से बीएड करें। तो मैंने भी उसके रिटायरमेंट के बाद जम्मू यूनिवर्सिटी से बीएड किया। और बीएड करने के बाद दो हज़ार पाँच में मैंने बीएड किया और छः में मुझे नौकरी भी लग गई। लेकिन इसी दौरान 2005 में पंचायतों के चुनाव चल रहे थे, तो मेरे ही कुछ मित्रों ने कहा कि आप को हम प्रधान बनाना चाहते हैं पंचायत का। आ, मैंने उसके लिए मना कर दिया कि मुझे तो एजुकेशन नौकरी में जाना है। लेकिन उसके बावजूद उनका कहना था कि नहीं नहीं आप आ जाओ, एक पढ़े लिखे हैं आप, नौजवान अभी हैं। क्योंकि जब मैं रिटायर होकर आया तो मेरी उम्र मात्र साढ़े तैंतीस वर्ष थी। तो लोगों का आग्रह रहा और प्रधान तो नहीं, लेकिन बाद में मैं पंचायत समिति का सदस्य बन गया। और उस समय मैं अपने क्षेत्र में, अपने ज़िला में पंचायत समिति का सदस्य सबसे ज़्यादा परसेंटेज ऑफ वोट से जीता था। और जब मैं पंचायत समिति के सदस्य बन गया, उसके बाद वहाँ पर कुछ मेरे साथी जो पंचायत समिति के सदस्य थे, उन्होंने मुझे राजनीति के लिए और सपने दिखाने शुरू कर दिए कि हम आपको विधायक देखना चाहते हैं। और वहीं से मेरा राजनीतिक जीवन की शुरुआत हुई। और धीरे धीरे कहीं ना कहीं एक राजनीति की जो बात थी वो मेरे अंदर भी उसने जो है मैंने भी प्रारंभ कर दिया कि इस क्षेत्र की ओर देखा जाए। लेकिन इस इसी दौरान मेरी 2005 2006 में नौकरी लगी, क्योंकि मैं बीएड करके आया था और ग्रेजुएट था, तो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के लिए मेरी अपॉइंटमेंट हो गई थी एक पूर्व सैनिक के नाते। लेकिन उस समय क्योंकि कहीं ना कहीं जो राजनीति की जो बात थी और उसका जो कुछ ना कुछ प्रभाव मेरे अंदर हो गया था और मैंने उस नौकरी को छोड़ दिया उस समय और और मैं राजनीति में आगे बढ़ना शुरू कर दिया।
और फिर आप राजनीति में आगे बढ़ गए। सुरेश कश्यप जी, आप एक युवा सांसद हैं। जहाँ तक हिमाचल प्रदेश की बात है, वहाँ भी लगभग 10 लाख युवा बेरोजगार हैं जो ट्रेंड हैं। ये बड़ी समस्या है। चुनाव के दौरान भी बेरोजगारी बड़ी समस्या रही है और केंद्र सरकार के लिए भी और राज्य सरकार के लिए बड़ी चुनौती है। इस दिशा में आप कौन से प्रयास करेंगे कि युवाओं को स्किल्ड किया जाए और उनकी जो रोजगार की समस्या है उसको दूर किया जाए?
निश्चित रूप से बेरोजगारी आज के समय में एक समस्या है, उसमें चाहे देश की बात करें या प्रदेश की बात करें। लेकिन आ, मैं बताना चाहूँगा जिस प्रकार से प्रदेश सरकार ने युवा अपना रोज़गार कर सकें उसके लिए मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना, ताकि युवा साथी अपना कोई कारोबार करें, उसके लिए ऋण की सुविधा है। युवाओं को जो है पच्चीस प्रतिशत और युवतियों को तीस प्रतिशत जो है उसमें सब्सिडी का प्रावधान है और लोन की सुविधा है। और चाहे उसमें कोई अपना कारोबार करने के लिए भूमि खरीदना चाहे तो उसको स्टैम्प ड्यूटी में छूट मिलती है। कोई सरकारी भूमि को लीज़ पर लेना चाहे तो सरकारी भूमि के ऊपर लीज़ पे मिल जाएगी। तो ऐसा करके प्रदेश सरकार इसके लिए काम कर रही है और बहुत सारे आज युवा साथी इस योजना का लाभ उठा रहे हैं और ना केवल अपने लिए, अपने लिए तो रोज़गार कर ही रहे हैं, साथ में दूसरे लोगों को भी रोज़गार मुहैया करवा रहे हैं। इसके साथ साथ हिमाचल प्रदेश में टूरिज्म का बहुत पोटेंशियल है और आ, मैं प्रदेश सरकार को बधाई देना चाहूँगा, विशेष रूप से माननीय मुख्यमंत्री जी श्री जयराम ठाकुर जी इस ओर बहुत प्रयास कर रहे हैं ताकि टूरिज्म को विकसित किया जाए। और जैसा हम देखते हैं आज केरला जो स्टेट है, छोटा सा एक राज्य है, लेकिन हाँ टूरिज्म के कारण आज वहाँ के ज़्यादातर लोगों को टूरिज्म से जुड़े हुए हैं, हर परिवार टूरिज्म से जुड़ा हुआ है। लेकिन हिमाचल प्रदेश में सब कुछ होते हुए अभी उस क्षेत्र में हम बहुत आगे नहीं बढ़ पाए, तो प्रदेश सरकार इस ओर काम कर रही है और मुझे विश्वास है टूरिज्म का को बढ़ावा देकर न केवल रोज, रोजगार मिलेगा युवाओं को, साथ ही साथ प्रदेश की जो आर्थिकी उसका भी विकास होगा और नए संसाधन प्रदेश के लिए जो जुड़ेंगे।
सुरेश कश्यप जी, ये बड़े संयोग की बात है कि हिमाचल प्रदेश में बीजेपी की सरकार है, केंद्र में बीजेपी की सरकार है। इस बार जो मोदी सरकार टू आई है उसमें केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर जी हिमाचल प्रदेश से हैं। बीजेपी की बात की जाए तो वह उसके कार्यकारी अध्यक्ष जेपी नड्डा जी हिमाचल प्रदेश से आते हैं। हिमाचल प्रदेश छोटा राज्य है, पहाड़ी राज्य है, वहाँ के लोगों को केंद्र सरकार में इतना बड़ा प्रतिनिधित्व, अब चारों के चारों सांसद बीजेपी के हैं, तो हिमाचल प्रदेश की जनता आप लोगों से बड़ी उम्मीदें लगाए हुए हैं, तो उन उम्मीदों को कैसा पूरा करेंगे आप? क्योंकि कार्यकारी अध्यक्ष हिमाचल प्रदेश, केंद्रीय मंत्री हिमाचल प्रदेश, जनता ने चारों की चारों सीटें बीजेपी को दी, तो वो उम्मीदें पूरी होंगी?
बिल्कुल, आज हमारा सौभाग्य है कि हिमाचल जैसा छोटा सा राज्य, लेकिन अगर हम राजनीतिक दृष्टि से देखें, आज देश के जो कार्यकारी राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री जे पी नड्डा जी हिमाचल से आते हैं और हमारा ये भी सौभाग्य कि इस बार आदरणीय मोदी जी ने अनुराग ठाकुर जी के रूप में हमें एक मंत्री केंद्र सरकार में दिया है और निश्चित रूप से मुझे पूर्ण विश्वास है कि जो भी लोगों की अपेक्षाएं, ये बात सही है कि, कि प्रचंड बहुमत मिला है और जब बहुमत इस प्रकार का होता है तो जनता की अपेक्षाएं बहुत ज़्यादा होती हैं, लेकिन हम काम करेंगे और जो भी जनता की अपेक्षाएं उसके ऊपर खरा उतरेंगे, ऐसा विश्वास है।
सुरेश जी, आपसे व्यक्तिगत रूप पे सवाल है, आप किस चीज़ के म्यूज़िक में आपका आपका शौक क्या है, क्या करते हैं, पुस्तकें पढ़ते हैं, अपना जो खाली समय है वो कैसे व्यतीत करते हैं आप व्यक्तिगत रूप से?
जैसा मैंने पहले भी कहा कि पढ़ाई तो मेरा विषय रहा है। मैं शुरू से ही जब भी चाहे नौकरी के दौरान था, वायुसेना में रहा या वायुसेना छोड़ने के बाद, क्योंकि मैंने बीएड भी वायुसेना छोड़ने के बाद किया और मैंने एमफिल भी वायुसेना के सेवानिवृत्ति के बाद किया और मेरा सदा ही शौक़ रहा कि पढ़ाई जितनी हो सके उसके लिए उसके लिए हम लगातार प्रयास करते हैं, सीखने का हर समय प्रयास होता है। और इसके साथ साथ मेरा विषय रहा है टूरिज़्म और टूरिज़्म में मुझे बहुत रुचि है। आ, मैंने मास्टर डिग्री भी टूरिज़्म में किया है, तो जब भी समय मिलता है तो मैं प्रयास करता हूँ कि परिवार के सहित या जैसे भी समय मिला कहीं ना कहीं नए क्षेत्र में और उसको देखने का प्रयास किया जाए, वहाँ पर क्या है, किस प्रकार से, किस प्रकार का रहन सहन है या किस प्रकार की परिस्थितियाँ वहाँ की हैं, तो मेरा प्रयास ये भी रहता है।
सुरेश कश्यप जी, आप दो बार विधायक रहे हैं। सिरमौर की जो पच्छाद विधानसभा क्षेत्र है उसकी आवाज़ आप विधानसभा में उठाते रहे हैं, मुखर आवाज़ रहे हैं आप हिमाचल प्रदेश की। हम उम्मीद करते हैं कि संसद में भी आप शिमला संसदीय क्षेत्र जो है उसकी आवाज़ बने, वहाँ के लोगों की आवाज़ बुलंद करें। उनकी उनसे जनता को आपसे बहुत उम्मीदें हैं और आप उनकी आशाओं आकांक्षाओं को पूरा करने में सफल हों। आप लोकसभा टीवी में हमारे पास आए, अपना समय हमें दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, thank you.
तो ये थे शिमला संसदीय क्षेत्र के माननीय सांसद सुरेश कश्यप जी, जिनका कहना है कि अगले पाँच वर्षों में जितना बम्पर बहुमत शिमला संसदीय क्षेत्र के लोगों ने उन्हें दिया है वो उनकी आशा आकांक्षाओं पे पूरा उतरेंगे। फिलहाल लोकसभा टीवी की इस खास पेशकश में इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त, आप देखते रहिए लोकसभा टीवी।